Alenix 5mg Tablet जो कि बनाई जाती है केनेक्सिया लाइफ साइंस के द्वारा बनाई जाती है। Desloratadine 5 mg रहता है और ये 10 गोली का पूरा स्ट्रिप रहता है, जिसका एमआरपी की बात करें तो इसका एमआरपी 48 रुपीज़ रहता है। तो ये टेबलेट जो कि यूज़ होती है एक एंटी हिस्टामिन की तरह काम करती है, जो कि एलर्जिक कंडीशन में यूज़ की जाने वाली टैबलेट है। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करेगा, सेफ्टी एडवाइस क्या रखने का, डोज मिस हो जाए तो कैसे लेने का और इसका सब्स्टिट्यूट कौन कौन सा अवेलेबल है, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा ताकि Alenix 5mg Tablet के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया जा रहा है, मेडिकल स्टूडेंट और हेल्थ केयर स्टूडेंट के एजुकेशन पर्पज़ के लिए। तो कोई भी मेडिसिन या कोई भी टैबलेट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। Alenix 5mg Tablet जिसके अंदर Desloratadine 5 mg रहता है और ये 10 गोली का पूरा स्ट्रिप रहता है, जिसका एम आर पी 48 रुपीज़ रहती है। तो ये टैबलेट एक एंटी हिस्टामिन ड्रग है जो कि एलर्जिक कंडीशन में यूज होता है और ये रिलीफ देती है इचिंग से, स्वेलिंग से और रशेस से ये रिलीफ देती है। तो इसको एलर्जिक कंडीशन में यूज़ किया जाता है और डर्मेटोलॉजिस्ट और जनरल फिजिशियन इसको बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड करते हैं। अगर आप इस टैबलेट को खुद से ले रहे हो, डॉक्टर की सलाह से नहीं ले रहे हो, कंटिन्यूसली ले रहे हो, तो कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है, जैसे कि नींद कम आ सकता है, डाइजीनेस हो सकता है, ये सब कॉमन साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इस टैबलेट का डोज और ड्यूरेशन डॉक्टर के सलाह से लें, डॉक्टर जितना डोज और ड्यूरेशन बोले उतना ही ले, तोड़ के वगैरह नहीं ले और इसका फिक्स टाइम और फिक्स डोज रखे ताकि बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो Alenix 5mg Tablet काम कैसे करती है, तो इसके अंदर Desloratadine डाला गया है जो कि एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है, जो कि क्या करता है कि एलर्जिक सिम्टम को कम कर देता है, जैसे कि इचिंग, स्वेलिंग, रैशेस, और ब्लॉक कर देता है उस केमिकल मैसेंजर को जो कि बॉडी के अंदर इचिंग वगैरह फैलाता है। तो ऐसे काम करती है इस टैबलेट। तो इस टैबलेट के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।